हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये ऑप्शन होता क्या है Activate Device admin apps, और ये कहां पर होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाएं। इसके बाद स्क्रॉल कर लें नीचे की तरफ। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढना है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इसे ओपन कर लें। यहाँ पर आप सिस्टम सिक्योरिटी के ऑप्शन पर चले जाएं और यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा Device admin apps. तो इस तरीके से आप यहाँ पर आ सकते हैं, बट अगर इस तरीके से यहाँ पर नहीं पहुँच पाते हैं तो आप सेटिंग में सर्च के ऑप्शन पर जाएं और सर्च करें डिवाइस एडमिन ऐप। इस तरीके से यहाँ पर लिख लें और इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर पहुंच जाएंगे। अब इसे आपको आगे यहाँ से जाने के लिए आपको इस कैप्चा को फिल करना होता है। इसे हम कैप्चा बोलते हैं। तो इस पे लिखना है सी, सी लिखा हुआ है, कैपिटल में ही लिखना है, वी कैपिटल में है तो capital V, capital H, capital A, ठीक है, इस तरीके से लिखें और एक्टिवेट पे क्लिक कर दें। तो यहां पर ये एक्टिवेट हो जाता है। तो अब ये होता किस लिए है? पहला तो ऑप्शन होता है यहां से अगर आप एक्टिवेट करना चाहते हैं Find my device, तो यहां पर आप एक्टिवेट पे क्लिक कर दें। इसके बाद अगर आपके, आपका फोन कहीं गुम जाता है तो आपके फोन में, इस वाले फोन में जो भी ईमेल है, आप दूसरे फोन में जाइए और उसी ईमेल को Find my device की एप्लीकेशन में लॉगिन कीजिए, तो आपके पास इस फोन का एक्सेस आ जाएगा। आप अपने लॉक स्क्रीन को चेंज कर सकते हैं, उसका डेटा पूरा डिलीट कर सकते हैं और यहाँ पर हटाना चाहते हैं लॉक स्क्रीन तो आप हटा भी सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पर दूसरा ऑप्शन क्या होता है, अगर आपने फ़ोन को लोन पर लिया हुआ है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, आपका डिवाइस लॉक होता है, ओपन नहीं होगा जब तक आप ईएमआई को पूरा नहीं भरेंगे। आपने ईएमआई नहीं भरी है तो कंपनी फ़ोन लॉक कर देती है। तो इसलिए ये Device admin apps काम आता है।